Hello everyone, welcome back to TutorStips. आज है हमारा फ्री ट्यूशन का डे थर्टियथ, जिसमें हम कवर करेंगे हमारे rules, strategies, programs and budgets. ठीक है, कल हमने डिस्कस किया था गोल्स के बारे में, objectives, policy, procedure and methods. Then हमने डिफरेंसेस के बारे में भी पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे कि रूल्स क्या होते हैं। ठीक है, एक जनरली अगर हम बात करें तो एक ऑर्गेनाइजेशन में या किसी कंपनी में, है ना, बहुत सारे रूल्स होते हैं, जैसे regarding recruitment, regarding selection of the candidates, ठीक है, या फिर जो वर्किंग एनवायरनमेंट होता है उसमें बहुत जगह uh, लिखा भी होता है कि no smoking, not using cell phones during work, ठीक है, तो ऐसे कैप्शंस जो है वो लिखे होते हैं। ठीक है, वो क्या है, वो कंपनी के या उस ऑर्गेनाइजेशंस के रूल्स को बताते हैं कि ये पर्टिकुलर रूल्स है, अगर इन रूल्स को फॉलो नहीं किया जाएगा तो then क्या है, वो पनिशेबल हो सकता है। ठीक है, जो ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं एम्प्लॉयज़ उनके लिए। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो रूल्स होते हैं वो बेसिकली क्या है, ये बताते हैं क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। वी कैन से रूल्स क्या बताते हैं, what should be done और what should be not done. ठीक है, इस चीज़ के बारे में बताते हैं। जब भी आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो देन क्या है, रूल्स की एक्सप्लेनेशन इस तरीके से देनी है। Rules refers to what, what should be done और what should not be done. ठीक है, या फिर आप ऐसे लिख सकते हो, रूल्स डिस्क्राइब्स दिस थिंग्स. ठीक है, ऐसे करके आपने लिखना है। देन आपने क्वेश्चन स्टार्ट कर देना अपना, ठीक है, आंसर लिखना स्टार्ट कर देना है। तो मतलब बेसिकली क्या कहने का मतलब है यहाँ पे कि रूल्स बेसिकली क्या होते हैं, वो एक set of we can say एक ऐसी पॉलिसी जो बनाई जाती है ऑर्गेनाइजेशन में, उसके अंडर जो अंडर जो है वो रूल्स को सेटअप किया जाता है, सो that organisation के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनको क्या है आ, साथ में लेके चलें और ये मान के चलें कि अगर हम इस रूल को फॉलो करेंगे तो हमारे लिए अच्छा होगा, अगर नहीं फॉलो करेंगे तो देन वो क्या होगा, पनिशेबल होगा। ऑर्गेनाइजेशंस में जब रूल्स फॉलो होते हैं तो वो ऑर्गेनाइजेशन के डिसिप्लिन को बताते हैं। ठीक है, डिसिप्लिन को डिस्क्राइब करते हैं कि किस तरीके से एक डिसिप्लिन में रह के जो भी एम्प्लॉयज़ हैं वो वर्क कर रहे हैं, जो एनवायरनमेंट है या वर्किंग कल्चर है उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का, वो बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन्ड है। ठीक है, हर एक चीज़ जो है एक प्रॉपर मैनर में, एंड देन क्या है, हर एक जो भी रूल है वो सबके द्वारा जो है वो फॉलो किया जाता है, राइट। अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे यहाँ पे रूल्स एंड प्रोसीजर्स। अब दोनों में डिफरेंस देखेंगे क्या है।
कहते हैं रूल्स क्या है, rules are not applied in a definite sequence. कोई सीक्वेंस नहीं है इसका, ठीक है, मतलब इसमें कोई भी नंबर ऑफ स्टेप्स नहीं होते जिनको हम फॉलो करते हैं। बट प्रोसीजर में क्या होता है, कुछ सीक्वेंस, जैसे हमने कल भी पढ़ा था कि ये क्या है, सिस्टम है एक, ठीक है, या फिर नंबर ऑफ स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने इंटरव्यू की एग्जांपल दी थी इसमें, ठीक है, इंटरव्यू में भी की, अ, क्या है कि, अ, तीन से चार स्टेप्स जो है वो फॉलो होते हैं जब कैंडिडेट को हमने हायर करना है, ठीक है। जैसे रिटन इंटरव्यू, अ, रिटन एग्ज़ाम हो गया इंटरव्यू के लिए, ठीक है। उसके बाद उसकी, अ, जो, अ, हम ये कह सकते हैं कि उसके एजुकेशन लेवल पे, मतलब उसको ये चेक करना कि वो कितना पढ़ा लिखा है, ठीक है, उसकी डिग्री वगैरह जो है वो चेक करनी, या फिर उसके बाद जो जब ये काम हो जाता है उसके बाद क्या है उसका एक हम जीडी रखते हैं, मतलब ग्रुप डिस्कशन रखते हैं, उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू आ जाती है, इस तरीके से, ठीक है। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन का अपना डिफरेंट प्रोसीजर है, ठीक है। जैसे अब अगर मैं आपसे बात करूँ हमारे कॉलेजेस या स्कूल्स में जो एडमिशन्स होती हैं, ठीक है, तो उसमें भी क्या होता है कि एक क्राइटेरिया सेट किया जाता है, ठीक है, एक हम ये कह सकते हैं कि फॉर्मेट बनाया जाता है कि कितने परसेंटेज वाले को कितनी जो मतलब जैसे सपोज 90 परसेंट अगर 90 से लेके 95 परसेंट तक मार्क्स अगर बच्चे के हैं तो then उसको सीट मिलेगी, ठीक है, एंड स्कॉलरशिप्स मिलेंगी, ठीक है। अब एडमिशन्स की जो डेट है वो फाइनल करी जाती है और क्या क्या स्टेप्स है, कौन कौन सी डॉक्यूमेंटेशन जो है वो होंगी, तो वो सभी कुछ क्या है प्रोसीजर में आ जाता है, ठीक है। उसके बाद है rules are not specific method of doing any work. अब रूल क्या है, रूल में तो जस्ट ये है कि आ, हमने एक चीज़ बता दी, ठीक है, कि मतलब वो सभी को क्या है फॉलो करनी पड़ेगी, बट ये नहीं है कि उसमें कुछ स्टेप्स या अंडर उसमें कुछ मेथड्स हैं उनको अडॉप्ट करना है, ठीक है। ये एक जस्ट क्या है, ये बताना है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है जी। अब जो प्रोसीजर्स हैं, प्रोसीजर क्या कहते हैं, इसमें लिखा जाता है या ये बताया जाता है कि how should a specific task to be performed, एक पर्टिकुलर वर्क को या एक पर्टिकुलर टास्क को किस तरीके से परफॉर्म करना है, कौन सा मेथड या फिर कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, ठीक है, ये प्रोसीजर बताता है। उसके बाद है rules, these do not contain any procedure, मतलब वही कि इसमें कोई प्रोसीजर नहीं है। जैसे हमने पहले पढ़ा कि रूल्स में कोई भी मेथड्स या कोई भी स्टेप्स फॉलो नहीं होते, तो उनका मतलब यही है कि कोई भी प्रोसीजर इसमें इंक्लूडेड नहीं है। एंड then procedure में क्या आएगा, प्रोसीजर में और may not include rules, उसमें रूल्स हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते। And then violation of rules is punishable, ठीक है, अगर रूल्स को तोड़ा जाता है तो then वो क्या होगा, पनिशेबल। जैसे लिखा भी होता है ना, without permission entry is banned, ठीक है, या आप विदाउट परमिशन एंटर नहीं कर सकते हो, वहाँ पे लिखा होता है कि permission is compulsory for entering into that particular premises, ठीक है, ऐसे करके लिखा होता है। तो उसका भी मतलब ये है कि अगर विदाउट परमिशन अंदर जा आ जाते हैं तो then क्या है उन इस केस में भी अगर अगर पीपल ऐसा करते हैं तो then क्या है, पनिशेबल एक्ट्स जो हैं वो परफॉर्म होते हैं, ठीक है जी। And then these are decisions taken earlier, और ये जो रूल्स हैं अब हमारा लास्ट पॉइंट है, these are decisions taken earlier. जो रूल से रिलेटेड डिसीजंस हैं वो क्या है, पहले लिए जाते हैं। जब पॉलिसीज़ बनती हैं, जब स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं, ठीक है, उस टाइम पे क्या है, रूल्स भी बनाए जाते हैं सो that आने वाले जो कैंडिडेट्स हैं, आने वाले जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनको फॉलो करें, राइट। एंड प्रोसीजर में क्या है, these are not in the form of decisions, ये कोई डिसीजन नहीं है, these are the steps followed while doing the work, right. तो आई I hope कि आपको ये सभी के सभी पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अब हम नेक्स्ट चलते हैं स्ट्रेटजीज़ की तरफ। अब स्ट्रेटजीज़ क्या होती हैं? स्ट्रेटजीज़ का बेसिकली क्या मतलब है, जब क्या है ऑर्गेनाइजेशंस में हमने क्या है अपनी कोई भी पर्टिकुलर एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, कोई न्यू प्रोजेक्ट लगाना है, या हम जो भी एक्टिविटीज़ जो भी फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, ठीक है, वो अपने कुछ Objectives को पूरा करने के लिए करते हैं, राइट। तो जब क्या है स्ट्रैटेजीज बनती हैं, then क्या है ऑर्गेनाइजेशन में जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, वो कैसा वर्क कर रहे हैं, हमारी ऑर्गेनाइजेशन का वर्किंग कल्चर कैसा है, उसका इम्पैक्ट जो है वो मार्केट में क्या पड़ रहा है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। हमारे जो कस्टमर्स हैं, ठीक है, उनकी क्या आ, मतलब हम ये कह सकते हैं कि क्या उनका व्यू पॉइंट है हमारी ऑर्गेनाइजेशन को लेके, ठीक है, ये सभी चीज़ों को ध्यान में रखना है सो that हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उसकी रेपुटेशन जो है वो बनी रहे, ठीक है। तो जो स्ट्रेटजीज़ होती हैं बेसिकली ना, ये क्या है, कॉम्पिटिटर्स को ध्यान में रख के बनती है। कॉम्पिटिटर्स क्या पॉलिसीज़ बना रहे हैं, कॉम्पिटिटर्स क्या काम कर रहे हैं, ठीक है, कॉम्पिटिटर्स ऐसा क्या कर रहे हैं जिससे क्या है वो आ, अपनी मार्केट में या अपने जो कस्टमर्स हैं उनको ज़्यादा अपनी तरफ खींच रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देखनी है। तो बेसिकली इसमें जब हम स्ट्रेटजीज़ बनाते हैं तो स्ट्रेटजीज़ बनाने से पहले क्या है, हमारी जो बिजनेस इन्वायरमेंट है उसके जो भी फैक्टर्स हैं उनको ध्यान में रखा जाता है। जब हमने एक्सटर्नल फैक्टर्स पढ़े थे उसमें हमने economic factor, socio culture factor, ठीक है, लीगल फैक्टर्स, इनके बारे में स्टडी किया था, ठीक है जी। तो एक्सटर्नल फैक्टर्स में ना हमारे कॉम्पिटिटर्स भी आ जाते हैं, ठीक है, जो क्या है एक्सटर्नली जो जब वो पर्टिकुलर एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं उसका क्या असर पड़ता है हमारी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जब हमने क्या है ग्रो करना है या अगर हम सोचते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आगे बढ़े, ठीक है। तो कॉम्पिटिटर्स क्या पॉलिसीज़ यूज़ कर रहे हैं, क्या टैक्ट्स यूज़ कर रहे हैं आगे निकलने के लिए हमसे, हमने क्या, क्या है वो चीज़ों को ध्यान में रख के अपनी स्ट्रैटेजीज बनानी है। जैसे हम ये सोचते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जो प्रॉफिट है वो हमने 50% इंक्रीज़ करना है या प्रोडक्शन जो है वो 10% इंक्रीज़ करनी है सेल्स जो है वो 15 परसेंट इंक्रीज़ करनी है सो that हम जो है क्वालिटी प्रोडक्ट अपने कस्टमर को प्रोवाइड कर पाएँ एंड then organisation जो है वो ग्रो कर पाए मार्केट में, ठीक है, मार्केट शेयर इंक्रीज हो। तो उसके लिए क्या है, हमने मार्केटिंग जो स्ट्रेटजीज़ हैं या मार्केटिंग पॉलिसीज़ हैं उनको ध्यान में रखना है, किस तरीके से हम कैप्चर करें पूरी की पूरी मार्केट को, ठीक है, सोसाइटी को, जिसमें से क्या है जो कस्टमर है, ज़्यादा कस्टमर जो है वो हमारी तरफ फोकस करें, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो बेसिकली जो स्ट्रेटजीज़ हैं ये क्या है, आ, मैं आपको ये बता दूं कि ये ना आर्मी से लिया गया वर्ड है, ठीक है। आर्मी में जब एनिमीज़ को आ, जो है आ, निशाना बनाना होता था तो then क्या है, उनके लिए क्या है, पहले एक स्ट्रैटेजी तैयार करी जाती थी। ये ये देखा जाता था कि एनिमी जो है वो किस तरह तरीके से किधर से वार कर सकता है, ठीक है। तो then क्या है, उन सभी चीज़ों को ध्यान में रख के आर्मी में क्या है ये चीज़ें अब भी फॉलो होती हैं, स्ट्रैटेजीज़ बनती हैं कि कैसे हमने क्या है अपने एनिमी से लड़ना है, ठीक है। तो उसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में भी जब स्ट्रैटेजीज़ बनती हैं वो कॉम्पिटिटर्स को ही ध्यान में रख के बनती है। बस यही चीज़ आपने दिमाग में बिठा के रखनी है, जब भी स्ट्रेटजीज़ बनती हैं, कॉम्पिटिटर्स की जो पॉलिसी है, प्लान्स हैं, अकॉर्डिंग टू that हमारी ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रैटेजीज सेट होंगी, तभी हम अपने कॉम्पिटिटर्स से आगे निकल सकते हैं। अब आगे है प्रोग्राम्स। प्रोग्राम्स क्या होते हैं? प्रोग्राम्स बेसिकली क्या है, डिटेल फॉर्मेट है एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का, जिसके लिए हमने अपने जो टारगेट्स हैं वो कंप्लीट करने हैं सो that वो प्रोजेक्ट को एकम्प्लिश किया जा सके। प्रो, प्रोग्राम में बेसिकली क्या आता है, जो भी आपके गोल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, पॉलिसीज़ हैं, रूल्स हैं, मेथड्स हैं, वो सभी की सभी चीज़ें जो हैं वो किस में आती हैं, प्रोग्राम में, ठीक है। जैसे सपोज़ आपने ये सोचा कि आने वाले ईयर में, जैसे 2014 में या स्टार्टिंग ऑफ द 2025, तब हमने क्या है एक न्यू प्रोजेक्ट लॉन्च करना है या एक न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करना है या कहीं पे हमने क्या है जो एक बिल्डिंग है वो तैयार करनी है, कोई भी मतलब पर्टिकुलर टास्क, ठीक है, एक ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है, जिसके लिए क्या है एक ये प्रोग्राम सेट होता है जिसमें सभी गोल्स, आपके जो भी स्मॉल टास्क हैं वो कंप्लीट होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट होते हैं, ठीक है। एंड जो प्रोग्राम्स होते हैं, प्रोग्राम्स बेसिकली क्या है, सिंगल यूज़ प्लान है। एक आपने टारगेट लिया, उसके लिए आप काम कर रहे हो, ठीक है, एक पर्टिकुलर टारगेट सेट किया, जैसे प्रोडक्शन आपने टेन परसेंट इंक्रीज़ करनी है या फिर आपका जो प्रॉफिट है वो फाइव लाख जो है फाइव लाख तक लेके जाना है, मतलब इंक्रीजिंग रेट में, कि जितना पिछले साल था उससे फाइव लाख ज़्यादा हमने प्रॉफिट कमाना है, ठीक है, वो आने वाले ईयर में, ठीक है, जैसे 2024 में या स्टार्टिंग ऑफ टू टू ट्वेंटी five में, ठीक है, 2025 में आपने ऐसे कुछ एक पर्टिकुलर फिगर एक पर्टिकुलर ईयर के लिए टारगेट बना ली, ठीक है, तो उसके लिए आप जो भी स्मॉल स्टेप्स जो है वो ले रहे हो वो सभी के सभी प्रोग्राम में आ जाएंगे। आपने जो भी एक पर्टिकुलर टास्क, ठीक है, सेट किया है वो आपका प्रोग्राम है, एंड उस प्रोग्राम में जो भी पर्टिकुलर वर्क करना है, ठीक है, वो स्मॉल स्टेप्स में होगा, जिसमें आपके गोल्स, एक्टिविटीज़, आपके फंक्शंस, कौन परफॉर्म करेगा कौन नहीं परफॉर्म करेगा, जो भी मेथड्स हैं, प्रोसीजर्स हैं, वो सब कुछ उसमें इंक्लूडेड होगा। आगे है बजट, ठीक है। अब बजट क्या होता है, जो हमने पर्टिकुलर प्लान किया है, ठीक है, इन फ्यूचर के लिए, वो बजट कहलाता है कि फ्यूचर के लिए या फ्यूचर को जब हम फोरकास्ट करते हैं, ये देखते हैं कि आने वाले टाइम में हमने क्या-क्या काम करना है, ठीक है, तो then budget बनाया जाता है। बजट कैसे बनाया जाता है, जो प्रीवियस आपके फैक्ट एंड फिगर्स हैं, ठीक है, जो पोजीशन थी आपके प्रीवियस ईयर में, उसको ध्यान में रख के आने वाले टाइम में आपने क्या करना है, क्या आपने प्लान बनाया है, उसके अकॉर्डिंगली जो है वो बजट सेट होता है। जैसे सीधी सी एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज़ आपका फाइनेंशियल बजट, ठीक है, कितना पैसा आपने आने वाले टाइम में खर्च करना है ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ के लिए, एक्सपेंशन के लिए, ठीक है, तो then वो चीज़ क्या है, एक बजट में आ जाती है। बजट बेसिकली क्या होता है कि आपने क्या है इन फ्यूचर कौन सी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी है, उसके लिए आपने एक एस्टिमेट लगाना है, ठीक है, वो होता है बजट। कितनी प्रोडक्शन करनी है, उसके लिए कितना मटेरियल चाहिए, वो होता है बजट, ठीक है, कि मतलब हमने बजट लगा के चलना है कि भाई इतना अमाउंट ऑफ, अ, जो भी हमना, अ, हमारा अमाउंट है या इतने पैसे जो हैं हमने मटेरियल के लिए लगाने हैं, इतना अमाउंट हमने मशीनरी परचेज करने के लिए लगाना है, इतना अमाउंट टेक्नोलॉजी के लिए, expansion and growth so on, ठीक है, ये सभी चीज़ें। तो बेसिकली जब बजट की बात आती है तो बजट आपने यही ध्यान में रखना है कि फ्यूचर में एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के लिए एक जो एस्टिमेट लगाया जाता है वो होता है बजट, ठीक है। फाइनेंशियल बजट भी हो सकता है, ठीक है। अब ये, हाँ, ये चीज़ आपको बता दूँ कि बजट जो है वो सिर्फ क्या है, फाइनेंस के लिए नहीं है कि कितना पैसा खर्च करना है वो बजट है। जो भी एक्टिविटीज़ परफॉर्म होनी है उसके लिए आप क्या सोच रहे हो, क्या फोरकास्ट कर रहे हो, क्या प्लान बना रहे हो, वो बजट है, ठीक। अब देखिए हमारे पास जो है यहाँ पे फाइव टाइप्स ऑफ बजट्स हैं, ठीक है। तो किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशंस में बजट्स बनाए जाते हैं, ठीक है, कौन-कौन से बजट्स हैं, आइए एक बारी देखते हैं। जैसे फर्स्ट है मास्टर बजट। मास्टर बजट क्या होता है, जब सारे डिपार्टमेंट्स के बजट्स जो हैं वो, अ, बनाए जाते हैं एंड then क्या है उनको इंटीग्रेट किया जाता है, इकट्ठा कर दिया जाता है, तो वो मास्टर बजट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद है सब्सिडरी बजट। सब्सिडरी बजट क्या है, जैसे sales budget, production budget, cash budget, ठीक है, और, अ, क्या है कैपिटल बजट, ठीक है। ऐसे ही क्या है जब मास्टर बजट की बात आती है तो यहाँ पे क्या है जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, जैसे sale department, marketing department, production department, financial department, ठीक है, सभी के सभी डिपार्टमेंट्स जो हैं वो क्या है अपना अपना अलग डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंगली क्या वर्किंग है, क्या फंक्शंस हैं, ठीक है, किस हिसाब से आने वाले टाइम में हमने क्या फोरकास्टिंग करी है, क्या प्लान्स बनाए हैं, उसके लिए वो जो बजट्स बनाते हैं उन सभी बजट को जब इकट्ठा कर दिया जाता है तो then वो मास्टर बजट कहलाता है। सब्सिडरी क्या हो गया कि डिफरेंट डिफरेंट हर एक डिपार्टमेंट का अपना अपना बजट, ठीक है। एंड then उसके बाद है <clears throat> Flexible budget. Flexible budget क्या होता है, जिसको चेंज किया जा सकता है या उस बजट में चेंजेस कर दी जाती है according to the circumstances, according to the situation, right. And then है फिक्स्ड बजट, सेम उसके ऑपोजिट हो गया, जिसमें कोई भी चेंजेस नहीं करी जाती, वो कौन से होते हैं, फिक्स्ड बजट्स, ठीक है। Basically long period of time के लिए जो प्रोजेक्ट्स हम लगाते हैं, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशंस में, तो then उसके लिए बेसिकली क्या है, एक फिक्स्ड प्रोजेक्ट या अपने फिक्स्ड जो बजट है वो बनाया जाता है, जिसको चेंज नहीं किया जा सकता। उसके बाद है ज़ीरो बजट, या फिर हम इसको बोल देते हैं ज़ीरो बेस बजट। इसका क्या मतलब है कि हम जब बजट बनाते हैं तो then base किसको मानते हैं, ज़ीरो को, ठीक है। मतलब क्या है, एक फ्रेश बजट जो है वो बनता है। जैसे बेसिकली मैंने आपको इंट्रोडक्शन में ये बताया ना कि बजट्स जो होते हैं वो past experiences, past fact and figures के अकॉर्डिंगली जो पास्ट में एक्टिविटीज़ परफॉर्म हुई हैं, फंक्शंस परफॉर्म हुए हैं, क्या फाइनेंशियल पोजीशन क्या रही है, ठीक है, उसको ध्यान में रख के बजट्स जो है वो बनते हैं। बट क्या है वो जब अगर ज़ीरो बजट की बात आती है तो ज़ीरो बजट में क्या आता है कि हम क्या है एक फ्रेश बजट बना देते हैं जिसमें कोई भी पास्ट का कोई भी आ, हम ये कहें कि फैक्ट या फिगर को नहीं लिया जाता, नहीं मेंशन किया जाता। क्या है, स्टार्टिंग से फ्रेशली जो बजट है वो बनाया जाता है फॉर the future, ठीक है। तो ये तो थे points regarding the types of budgets. तो ये तो थे पॉइंट्स रिगार्डिंग हमारे जो स्टैंडिंग प्लान्स हैं या हमारे Single Use Plans हैं, ठीक है, उनके रिलेटेड जो भी टर्म्स थी उनको हमने आज कवर कर लिया है, ठीक है। बजट के बारे में I hope आपको समझ आ गया होगा क्या है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है रिगार्डिंग एमबीओ, ठीक है। अब एमबीओ क्या होता है, बेसिकली इसको मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव बोला जाता है। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब है, जब ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग करती है, कोई भी प्लान्स बनाती हैं, ठीक है, उन प्लान्स को बनाने का जो प्रोसीजर है, ठीक है, उसमें क्या है वो पार्टिसिपेशन करवाते हैं अपने एम्प्लॉयज़ की, ठीक है, सो that employees का जो है वो इनिशिएटिव वो ले सके, अपने जो व्यूज़ हैं, सुजेशंस हैं वो दे सकें जब डिसीजन मेकिंग होती है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। जब मेजरली जो बिग प्लान्स बनाए जाते हैं regarding the expansion of the business, growth of the business और इंक्रीजिंग द प्रॉफिटेबिलिटी और प्रोडक्शन ऑफ द बिजनेस, तो उसके लिए बेसिकली क्या है, जो ये टर्म है एमबीओ ये यूज़ करी जाती है। मतलब क्या है, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। जब क्या है ऑब्जेक्टिव सेट होने हैं तो तब मैनेजमेंट पार्टिसिपेट करती है अपने एम्प्लॉयज़ के साथ, सो that employees जो हैं वो भी मोटिवेटेड फील करें, ठीक है। वो भी क्या है, जब वैसे ये ऑर्गेनाइजेशन में आ, होता है ना, तो then क्या है जो एम्प्लॉयज़ हैं वो भी अपने आप को एक आ, मतलब क्या है एक एंथुसियाज्म में काम करते हैं, ठीक है। उनके लिए भी एक ये फीलिंग आती है कि देन हाँ हम भी अपनी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हैं और हमें भी क्या है ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो डिसीजन मेकिंग है उसके लिए पार्टिसिपेट करवाया जा रहा है, मतलब हमारी भी अहमियत है ऑर्गेनाइजेशन में। तो बेसिकली ऐसा होता भी है क्योंकि एक्चुअल में जो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी होती हैं, जो फंक्शंस परफॉर्म करने होते हैं, वो बेसिकली कौन करता है, एम्प्लॉयज़ ही तो करते हैं। जो पॉलिसीज़, जो मेथड्स, जो रूल्स बनाती हैं टॉप लेवल मैनेजमेंट, उनको आगे जो है फंक्शंस में परफॉर्म करना किसका काम है, एम्प्लॉयज़ का। एक्चुअल में रिजल्ट्स जो है वो आते हैं एम्प्लॉयज़ की मेहनत से, एम्प्लॉयज़ के फंक्शन से, ठीक है। तो अगर क्या है उनको ये मौका दिया जाता है कि आप भी डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करो, तो देन क्या है उनमें भी एक एंथुसियाज्म और क्या है एक मोटिवेशन आती है, और वो और अच्छे तरीके से काम को करते हैं एंड देन ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़े रहते हैं, ठीक है, एंड लॉयल रहते हैं ऑर्गेनाइजेशन के साथ। सो, आज की हमारी ये जो वीडियो है इसी तक ही है। उसके बाद कल मैं आपको इन डिटेल एमबीओ के बारे में बताऊंगी, जिसमें हम अलग-अलग जो टॉपिक्स हैं एमबीओ से रिलेटेड उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप चैनल पे नए हैं, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना सो दैट आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।